यह मूवी थिएटर में एक जीवंत शाम है और प्रोजेक्शनिस्ट पॉल जनता के लिए मूवी चलवाता है। फिर वह दुनिया के रहस्यों के बारे में एक किताब पढ़कर समय गुजारता है, जिसमें रोनोक द्वीप पर खोई हुई कॉलोनी और रहस्यमय शब्द क्रोएशिया के बारे में भी शामिल है। अचानक पूरी बिल्डिंग की बिजली चली जाती है। पॉल चारों ओर देखने के लिए अपनी टॉर्च का उपयोग करता है और आश्चर्यचकित है कि उसे फिल्म के अलावा कोई शोर नहीं सुनाई देता है। जब आपातकालीन लाइटें जलती हैं तो पॉल ये देखकर चौंक जाता है कि थिएटर में उसके अलावा सभी लोग गायब हो गए हैं, हालाँकि उनके कपड़े और सामान पीछे रह गए थे। फिर पॉल मॉल की खोज शुरू करता है और एक अन्य जीवित बचे गार्ड से मिलता है, जिसके पास अपनी टॉर्च है और उसने किसी को भी नहीं देखा है। वे इलाके की तलाशी के लिए टीम बनाते हैं और शोर सुनकर गार्ड एक स्टॉल में प्रवेश करता है, हालाँकि वह भी अचानक गायब हो जाता है। उसी समय सभी लाइटें बुझ जाती हैं और पॉल एक परछाई को अपनी ओर कूदते हुए देखता है। इस बीच रोजमेरी अन्य जीवित बचे लोगों की तलाश में टॉर्च लेकर अस्पताल में घूमती रहती है। यहाँ भी स्थिति वैसी ही है, सब कुछ अंधकार में है और लोग गायब हो गए हैं। जब वो ऑपरेशन कक्ष में पहुँचती है तो वो एक ऐसे आदमी को देखकर परेशान हो जाती है जिसे उसकी सर्जरी के बीच में ही छोड़ दिया गया था और अब वह मदद की भीख मांग रहा है। अचानक आपातकालीन लाइटें बुझ जाती हैं और रोजमेरी गलती से अपनी टॉर्च गिरा देती है, लेकिन उसे पुनः प्राप्त करने के बाद उसे पता चलता है कि वो आदमी भी चला गया है। इसके बाद रोजमेरी अपने लापता बेटे को पुकारने लगती है। अगली सुबह समाचार एंकर ल्यूक उठता है और अपनी प्रेमिका द्वारा पिछली रात छोड़ी गई मोमबत्तियाँ बुझाता है। वो आश्चर्यचकित है कि वो आसपास नहीं है, लेकिन फिर भी वो हमेशा की तरह अपना दिन शुरू करता है, कोनों में घूमती परछाइयों पर ध्यान नहीं देता। टीवी और उसका फोन काम नहीं कर रहे हैं और फ्रिज के सामने अभी भी पानी है। ल्यूक को नहीं लगता कि यह अजीब है। लिफ्ट भी काम नहीं कर रही है और फर्श पर कपड़े हैं, लेकिन ल्यूक को ध्यान नहीं आया। जब वो रिसेप्शन पर पहुँचता है तो देखता है कि गार्ड चला गया है, फिर भी वह केवल एक अखबार लेता है और चला जाता है। बाहर जाते समय ल्यूक को अंततः ध्यान आया कि समाचार पत्र कल के हैं। ऐसा तब तक नहीं होता जब तक कि वो किसी के चश्मे पर कदम नहीं रखता। अंततः वो ऊपर देखता है और पाता है कि पूरा शहर वीरान है, हर जगह परित्यक्त कारें और कपड़े हैं। अचानक एक विमान सड़क पर दुर्घटनाग्रस्त हो जाता है, जो दर्शाता है कि यह कितना गंभीर मामला है। उत्तर के लिए बेचैन, ल्यूक अपने कार्यस्थल की ओर भागता है, फिर भी उसे दीवारों पर हिलती हुई परछाइयां नजर नहीं आती। वो हर कमरे की जांच करता है लेकिन कोई नहीं मिलता है और सभी रेडियो की बैटरी खत्म हो गई है। एक दराज में उसे अपनी पूर्व पत्नी के साथ अपनी एक तस्वीर मिलती है, लेकिन उसी क्षण वह अंततः परछाइयों को हिलते हुए देखता है और उनके पीछे चला जाता है और तस्वीर को गिरा देता है जो तुरंत अंधेरे से ढक जाती है। बहत्तर घंटे बाद ल्यूक अपने शरीर को फ्लैशलाइट से ढककर अंधेरी सड़कों पर दौड़ता हुआ दिखाई देता है।
इन पिछले दिनों में उसने सीख लिया है कि परछाइयों को खुद से कैसे दूर रखना है, और अब वो एक कार से दूसरी कार में ऐसी कार ढूँढने की कोशिश कर रहा है जो काम न आए। निराश होकर ल्यूक ने कार में आराम करने और दरवाज़ा बंद करने का निश्चय किया। अचानक एक आदमी रोशनी मांगने के लिए खिड़की पर दस्तक देने लगता है क्योंकि उसका लाइटर काम करना बंद करने वाला होता है, लेकिन ल्यूक उसकी मदद करने से इनकार कर देता है। चलती परछाइयों को देखकर आदमी दूर जाने की कोशिश करता है, लेकिन उसका लाइटर बुझ जाता है और अंधेरा उसे भी अपनी चपेट में ले लेता है। बाद में ल्यूक कार से बाहर निकलता है और जो भी सामान उसे मिलता है उसे उठाता है, इस बात से अनजान कि ब्रायना उसे दूर से देख रही है। आखिरकार ल्यूक को एक ट्रक मिल गया जिसमें अभी भी कुछ शक्ति है, लेकिन दुख की बात है कि यह वाहन को चलाने के लिए पर्याप्त नहीं है। फिर वो आपूर्ति के लिए ट्रक के चारों ओर देखता है और उसे एक बंदूक मिलती है, जिसे वह अपने पास रखता है। अचानक उसे एक शोर सुनाई देता है और वह भागने लगता है। वह उसकी ओर दौड़ा और पाया कि उसका संगीत एक पब से आ रहा है जिसमें अभी भी रोशनी है। जब वो अंदर जाता है तो वो उसे भी खाली पाता है, इसलिए वह जितनी भी बैटरियां पा सकता है, चुरा लेता है और अपनी पुरानी शादी की अंगूठी को देखते हुए शराब पीता है। उसी समय रोशनी टिमटिमाना शुरू हो जाती है, इसलिए ल्यूक बेसमेंट में जाता है और पब में बिजली चालू रखने वाला एक जनरेटर ढूंढता है। वह चारों ओर देखने से पहले ये सुनिश्चित करता है कि जनरेटर अच्छी तरह से काम कर रहा है, तभी अचानक उसे पता चलता है कि उसे जेम्स और बंदूक से खतरा है। जेम्स ल्यूक को बंदूक गिरा देता है और फिर उसे वापस ऊपर ले जाता है, जहां ल्यूक अपना पेय खत्म करने की कोशिश करता है और जेम्स को चेतावनी देने के लिए गोली चलवाता है। क्रोधित ल्यूक उस पर चिल्लाता है, लेकिन वह बता सकता है कि जेम्स किसी को मारने में सक्षम नहीं है और इसके बजाय धीरे से बच्चे के साथ बातचीत करने की कोशिश करता है। ल्यूक बताते हैं कि उन्होंने कई दिनों से दूसरा चेहरा नहीं देखा है, इसलिए उन्हें शांत हो जाना चाहिए और शराब पी लेनी चाहिए। जेम्स ने खुलासा किया कि वो ल्यूक को टीवी से पहचानता है और उसकी मां पब की बारटेंडर थी। वह तब से उसका इंतजार कर रहा है जब वो चर्च की जांच करने के लिए निकली थी, क्योंकि एक आदमी ने कहा था कि गायब होने से पहले उसने वहां एक रोशनी देखी थी। यह अनुमान लगाते हुए कि जनरेटर में ज्यादा बिजली नहीं बची है, ल्यूक ने घोषणा की कि वे एक साथ शहर छोड़ रहे हैं, लेकिन जेम्स ने मना कर दिया क्योंकि वो अपनी मां की प्रतीक्षा कर रहा है। ल्यूक क्रोधित हो जाता है और उस पर फिर से चिल्लाता है, ये बताते हुए कि सुबह के 11 बजे हैं और अभी भी बाहर अंधेरा है। हर दिन सूरज देर से उगता है और जल्दी डूब जाता है, जिसका मतलब है कि दिन का उजाला कम है। वो जेम्स से कहता है कि उसकी मां वापस नहीं आ रही है, इसलिए जनरेटर खत्म होने से पहले उन्हें चले जाना चाहिए। जेम्स ने इस पर विश्वास करने से इनकार कर दिया, इसलिए ल्यूक अकेले निकलने की कोशिश करता है। उसी समय रोजमेरी अंदर आती है, अभी भी अपने बेटे को खोज रही है। उसकी हालत खराब है, जिसके कारण उसे हताशा में फर्श पर गिरने से पहले ल्यूक की बंदूक उठानी पड़ती है और गोली चलानी पड़ती है। वहां से ज्यादा दूर नहीं, पॉल सड़क पर पड़ा हुआ है और उसके सिर से काफी खून बह रहा है, लेकिन फिर भी वो रेंगते हुए एक बस स्टॉप तक पहुंचने में कामयाब हो जाता है, जहां अभी भी बिजली है। पब में कुछ क्षण बाद रोजमेरी अंततः शांत हो गई और जब जेम्स ने पूछा कि क्या वो एक डॉक्टर है, तो यह उसे सोचने पर मजबूर कर देता है कि त्रासदी की रात क्या हुआ था।
वह बाहर सिगरेट पीने के लिए गई थी, तभी अचानक सारी लाइटें बंद हो गईं और उसे कुछ चीखने, चिल्लाने और टकराने की आवाज़ें सुनाई दी। बाद में वह घर भागी तो पता चला कि नानी और उसका बेटा भी गायब हो गए थे। रोजमेरी बताती हैं कि बच्चे का पिता इसी पब में शराब पीता था, इसलिए वह ये जांचने आई थी कि क्या वो आदमी उसे यहाँ लाया है। अचानक समूह को एक शोर सुनाई देता है और वे बाहर आते हैं और दूर से पॉल को चिल्लाते हुए देखते हैं। पहले तो ल्यूक ने उसकी मदद करने से इनकार कर दिया, लेकिन जब रोजमेरी और जेम्स सही काम करने पर जोर देते हैं तो ल्यूक अंततः जाने का फैसला करता है। हाथ में टॉर्च लेकर ल्यूक पॉल के पास दौड़ता है क्योंकि वो अपने चारों ओर घूम रही परछाइयों को नजरअंदाज कर देता है। जब वह बस स्टॉप पर पहुंचता है तो वह तुरंत पॉल को उठाता है, लेकिन उसकी टॉर्च काम करना बंद कर देती है। परछाइयां करीब आने लगती हैं, इसलिए ल्यूक एक फुलझड़ी जलाता है और पॉल को वापस पब में ले जाता है। इस बीच जेम्स सोचता है कि वो अपनी मां की आवाज़ सुन सकता है और बाहर जाने की कोशिश करता है, लेकिन परछाई के लिए दरवाज़ा खोलने से पहले रोजमेरी उसे रोक देती है। सड़क पर ल्यूक गिर जाता है और उसके टखने में चोट लग जाती है, जिससे परछाइयों को उन्हें घेरने का समय मिल जाता है। ल्यूक पॉल को आगे बढ़ाने की पूरी कोशिश करता है और सौभाग्य से रोजमेरी रोशनी को बाहर आने देने के लिए दरवाज़ा खोलती है, जिससे परछाइयां दूर रहती हैं और लोगों को अंदर जाने की अनुमति मिलती है। इसके बाद ल्यूक उसके घायल पैर पर टेप लगाता है, जबकि रोजमेरी पॉल के सिर के घाव की देखभाल करती है। पॉल ने उन्हें बताया कि मॉल में क्या हुआ था और कहा कि जब उसकी लाइट चली गई तो उसे एक आयत ने रकम मारी। तब उसे यकीन हो गया कि उसे कहीं ले जाया गया है, लेकिन जब की रोशनी वापस आई तो उसने खुद को सड़क पर पाया। ईव पॉल को ले जाया गया था, लेकिन पॉल ने कसम खाई थी कि चेहरे देखने के लिए बहुत अंधेरा था, लेकिन वह फुसफुसाहट सुन सकता था, फिर भी वह चिल्लाने में सक्षम नहीं था, वो केवल अस्तित्व के लिए लड़ सकता था। रोजमेरी ने ये कहते हुए कटौती की कि कोई कारण होगा कि उन्हें क्यों चुना गया, शायद ये भगवान की ओर से एक सजा है। निराश होकर ल्यूक जेम्स को पकड़ लेता है और रोजमेरी से पूछता है कि क्या कोई बच्चा दंडित होने का हकदार है, लेकिन वे चुप हो जाते हैं जब अचानक रोशनी टिमटिमाने लगती है। वे परछाइयों को हिलते हुए देख सकते हैं, इसलिए पॉल सभी को सभी मशीनों को डिस्कनेक्ट करना शुरू करने के लिए कहता है ताकि जनरेटर की बिजली लंबे समय तक चल सके। फिर वे जनरेटर की जांच करने के लिए बेसमेंट में जाते हैं और ल्यूक को पता चलता है कि वहां एक बंद दरवाजा है, इसलिए जेम्स बताते हैं कि यह एक आपातकालीन निकास है। असहाय महसूस करते हुए पॉल जनरेटर को कुछ लात मारता है, जिससे रोशनी फिर से टिमटिमाती है और छाया डरावनी हो जाती है। ल्यूक पॉल को जनरेटर से दूर खींचता है और एक बार जब वह शांत हो जाता है तो पॉल रोनोक द्वीप पर खोई हुई कॉलोनी की कहानी साझा करता है। पंद्रह में 117 लोगों ने उस द्वीप पर पहली अंग्रेजी कॉलोनी बनाई। हालांकि जब एक आपूर्ति जहाज आया तो उन्हें पता चला कि समुदाय बिना किसी निशान के गायब हो गया था और उन्हें जो एकमात्र चीज मिली वो बार पोस्ट पर लिखा क्रोएशियाई शब्द था।
कोई नहीं जानता कि इसका क्या मतलब है, लेकिन पॉल को लगता है कि यह कॉलोनी को रीसेट होने से पहले मिली एक चेतावनी थी। अचानक सिर में असहनीय दर्द के कारण पॉल गिर जाता है, इसलिए वे उसे पूल टेबल पर ले जाते हैं जहां रोजमेरी उसकी देखभाल करती है। ल्यूक बर्फ लेने के लिए बार में जाता है, लेकिन वह भी निराश महसूस कर रहा है और अपनी पुरानी शादी की अंगूठी निकालकर रोने लगता है और याद करता है कि त्रासदी वाले दिन क्या हुआ था। जब वह छाया का पीछा कर रहा था तो वह मुख्य मंच में प्रवेश कर गया और बिजली वापस आ गई, जिससे कैमरे हिल गए। ल्यूक अंतिम समाचार प्रसारण के टेपों की जांच करने के लिए दौड़ता है, जो परछाइयों के कारण बाधित हुए थे। ये कैमरे में कैद हो गया और ल्यूक को अपनी गर्लफ्रेंड को गायब होते हुए देखना पड़ा। अन्य सभी शो रिकॉर्डिंग्स में भी ऐसा ही हुआ और स्क्रीन पर एक रहस्यमयी छाया दिखाई दी। इनमें से एक टीवी पर शिकागो के एक रिपोर्टर का सीधा प्रसारण आया, जिसने दावा किया कि उसने अंधेरे से अपने मृत भाई की आवाज़ सुनी है। उनका सिद्धांत था कि अंधेरे में छाया पीड़ितों को आकर्षित करने के लिए तरकीबों का उपयोग कर सकती है और उन्होंने सभी को सलाह दी कि वे केवल उन रोशनी पर भरोसा करें जो उनके हाथ में है। तभी बिजली फिर से चली गई और ल्यूक को अंधेरे में एक आवाज़ सुनाई दी। केवल परछाइयों ने उसका पीछा करना शुरू कर दिया जब तक कि वो एक कमरे में प्रवेश नहीं कर गया और सूरज की रोशनी को अंदर आने देने के लिए पर्दे तोड़ दिए। वर्तमान में, ल्यूक दूसरों से कहता है कि जनरेटर खराब होने से पहले उन्हें चले जाना चाहिए और बताते हैं कि पब में रोशनी लोगों को छाया की ओर आकर्षित करने के लिए एक जाल हो सकती है। रोजमेरी सोचती है कि शायद उन्हें अपनी नियति स्वीकार कर लेनी चाहिए, क्योंकि परछाइयाँ स्वर्ग हो सकती हैं और आवाज़ें उन्हें अपने प्रियजनों के साथ फिर से जुड़ने के लिए बुला रही हैं। वो अपने बेटे के बिना जाने से भी इनकार कर देती है। क्रोधित ल्यूक उन पर चिल्लाता है और इंगित करता है कि ट्रक का उपयोग करके वे पॉल के लिए एक अस्पताल ढूंढ सकते हैं और शायद रोजमेरी के बेटे और जेम्स की मां को भी खोज सकते हैं। जैसे ही रोशनी फिर से टिमटिमाना शुरू होती है, ल्यूक अस्तित्व के बारे में एक भाषण देता है और बताता है कि यदि यह एक रिबूट है जैसा कि पॉल ने कहा था, तो वो इसे एक नई शुरुआत के रूप में देखना चाहता है, न कि अंत के रूप में। समूह छोड़ने के लिए सहमत है, इसलिए ल्यूक और रोजमेरी ट्रक लाने के लिए बाहर जाएंगे जबकि जेम्स पॉल की देखभाल करेगा। जाने से पहले ल्यूक ने जेम्स को एक कार की चाबी देते हुए कहा कि यह सौभाग्य का प्रतीक है। इस बीच रोजमेरी पॉल की पट्टियां जांचती है और वो इस बारे में बात करना शुरू कर देता है कि वो कितनी सुंदर है, ये सोचकर कि क्या उसे कभी उसके जैसी महिला मिल सकती है। उसे सांत्वना देने के लिए रोजमेरी उसे चूमती है। जैसे ही दोनों निकलते हैं, पब में रोशनी टिमटिमाती है। जेम्स पॉल पर नजर रखता है, जो बेतरतीब विषयों पर बड़बड़ाता रहता है। जब वह सो जाता है तो रोशनी फिर से टिमटिमाती है, इसलिए जेम्स उसे जगाता है। पॉल की इच्छा है कि वो एक बार फिर संगीत सुन सके और जेम्स को ज्यूकबॉक्स को फिर से जोड़ने के लिए मना सके।
इससे जनरेटर को बहुत अधिक बिजली का उपयोग करना पड़ता है और रोशनी टिमटिमाती रहती है, लेकिन संगीत सुनने से जेम्स को ये कल्पना करने का मौका मिलता है कि पब लोगों से भरा हुआ है और वो बार में अपनी मां को देख सकता है। वो इससे तभी बाहर निकलता है जब वो पॉल को दर्द से चिल्लाते हुए सुनता है, इसलिए जेम्स पानी के लिए बाथरूम में जाने से पहले उसे शांत करने के लिए दौड़ता है। उस समय कुछ मिनटों के लिए लाइटें बंद हो जाती हैं और जब वे वापस आती हैं, पॉल जेम्स को बुलाता है, जो उत्तर नहीं देता है। वह लड़के को ढूँढने के लिए मेज से उतरता है, लेकिन उसे अपना सामान जमीन पर मिलता है। चिंतित होकर पॉल तहखाने में जेम्स की तलाश करने जाता है और आपातकालीन दरवाजा खुला पाता है, इसलिए वह उसे पार कर जाता है। वह चमकदार रोशनी से रोशन एक लंबा गलियारा पाता है और जेम्स को उसे बुलाते हुए सुनता है, इसलिए पॉल उसकी तलाश शुरू कर देता है। आखिरकार उसे गलियारे के अंत में एक और दरवाजा मिलता है, लेकिन पता चलता है कि वो एक ईंट की दीवार की ओर खुलता है। निराश होकर वह ईंटों पर प्रहार करता है क्योंकि उसके पीछे एक एक करके लाइटें बुझने लगती हैं। जैसे ही ज्यूकबॉक्स से गाना बजना शुरू होता है, गलियारे में एक छाया दिखाई देती है और पॉल को अंधेरा घेरने लगता है क्योंकि वह बार बार दोहराता है कि मैं मौजूद हूँ। तब पता चला कि पॉल वास्तव में अभी भी मेज पर है और पब में बिजली कुछ सेकंड के लिए बंद हो जाती है। जब वे वापस आएँगे, जेम्स अभी भी बाथरूम में है और वह पॉल को देखने के लिए बाहर आता है और पाता है कि वह गायब है। पब में छाया और रोशनी टिमटिमाने लगती है, इसलिए जेम्स जनरेटर की जांच करने के लिए बेसमेंट की ओर भागता है। बाहर, रोजमेरी और ल्यूक जितनी जल्दी हो सके ट्रक के पास पहुंचते हैं क्योंकि रोजमेरी की टॉर्च बुझ जाती है। वे ट्रक को पब की ओर धकेलना शुरू कर देते हैं, हालांकि ल्यूक के पैर के घाव में दर्द होने लगता है, इसलिए उन्हें ब्रेक लेना पड़ता है। जब वे आराम कर रहे होते हैं, रोजमेरी अपने बेटे के बात करना सीखने के बारे में एक कहानी साझा करती है और ल्यूक कबूल करता है कि उसकी पूर्व पत्नी शिकागो में है, लेकिन उसे नहीं लगता कि वो उसे देखना चाहेगी। उस समय ल्यूक की टॉर्च भी विफल हो जाती है, लेकिन उन्हें एक नए स्रोत से रोशनी मिलती है। ये ब्रायना है जो उन पर अपनी टॉर्च का निशाना बना रही है, लेकिन उसका ध्यान उस अंधेरे की ओर भी जाता है जो उनके चारों ओर घिरना शुरू हो जाता है। दोनों ब्रायना को उनके पास आने के लिए कहने की कोशिश करते हैं, लेकिन इसके बजाय वह भाग जाती है। ल्यूक उसके पीछे जाने की कोशिश करता है, लेकिन उसके घायल पैर के कारण वह गिर जाता है। जब परछाइयां उसे पकड़ने वाली होती हैं, तो रोजमेरी कार की हेडलाइट चालू करने में सफल हो जाती है और परछाइयों को डरा देती है ताकि ल्यूक उसके पास वापस आ सके। हालांकि कुछ सेकंड के बाद ट्रक की लाइटें खराब होने लगती हैं और उन्हें कोहरे में अजीब परछाइयां दिखाई देने लगती हैं। ल्यूक अन्य कारों से टुकड़े लेता है और एक टॉर्च बनाने में कामयाब होता है, लेकिन दुर्भाग्य से उन्होंने लाइटर को पब में छोड़ दिया।
अचानक रोजमेरी ने ट्रक की लाइट बंद कर दी और ल्यूक को अपने साथ खींचते हुए दौड़ना शुरू कर दिया जब तक कि वे अस्पताल नहीं पहुँच गए। दरवाज़ा बंद है, इसलिए ल्यूक ताले पर गोली चलाता है और वे अंदर भागने में सफल हो जाते हैं। ये स्वीकार करने के बाद कि वो वास्तव में यहाँ काम नहीं करती है, रोजमेरी तुरंत कुछ माचिस ढूंढती है और मशाल जलाती है, इसलिए ल्यूक को लगता है कि वे जाने के लिए तैयार हैं। हालाँकि, रोजमेरी उसे प्रतीक्षा करने के लिए कहती है जब वो मशाल जलाने के लिए शराब लेने के लिए भंडारण कक्ष में जाती है। जबकि ल्यूक अपनी अंगूठी वापस पहनने का फैसला करता है, रोजमेरी एक बच्चे के रोने की आवाज़ सुनती है और उसे खिड़की पर एक रोशनी दिखाई देती है, इसलिए वह बाहर के शोर का पीछा करती है और एक स्ट्रीट लाइट के नीचे एक बच्चे की गाड़ी को देखती है। वो तुरंत उसकी ओर दौड़ती है, लेकिन गाड़ी खाली पाती है। रोजमेरी को बाहर सुनकर ल्यूक भी सड़क की ओर भागता है, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी होती है। रोजमेरी गायब हो जाती है। उसी समय लाइट बंद हो जाती है। रोजमेरी जैसे आकार की छाया से भयभीत होकर ल्यूक वापस ट्रक की ओर भागता है और अकेले उसे धक्का देना शुरू कर देता है। पब के बेसमेंट में जेम्स डरा हुआ है क्योंकि वो एक मानव आकार की छाया को अपनी ओर आते देख सकता है। लेकिन इससे पहले कि कुछ होता, ल्यूक अंततः वापस लौट आया। एक दूसरे को गले लगाने के बाद जेम्स ये सुनकर टूट गया कि उन्होंने रोजमेरी को भी खो दिया है, लेकिन ल्यूक ने वादा किया कि वे ऐसा करेंगे। फिर दोनों जनरेटर को ट्रक से जोड़ते हैं और कनेक्शन खत्म करने के लिए बेसमेंट में जाने से पहले ल्यूक जेम्स को पहिए के पीछे छोड़ देता है। जेम्स ट्रक शुरू करने की कोशिश करता है और कुछ असफल प्रयासों के बाद वाहन अंततः फिर से काम करता है, लेकिन पब को बिना बिजली के भी छोड़ देता है। अंदर परछाइयां ल्यूक का पीछा करना शुरू कर देती हैं, लेकिन वह बाहर भागने में सफल हो जाता है और ट्रक में जेम्स के साथ शामिल हो जाता है। घबराकर ल्यूक ने ट्रक का हुड खोलकर उल्टी दिशा में गाड़ी चलाना शुरू कर दिया, जिससे उसकी दृष्टि अवरुद्ध हो रही है। कुछ ब्लॉक बाद उसके पास ट्रक को रोकने और इंजन को चालू रखने के लिए इंजन को चालू रखने के लिए गैस पेडल पर अपना पैर रखने के लिए कहने के अलावा कोई विकल्प नहीं है, जबकि वह हुड बंद करने के लिए बाहर जाता है। उस समय जेम्स ने देखा कि चर्च में रोशनी है और वह ल्यूक की चेतावनियों को नजरअंदाज करते हुए चर्च की ओर दौड़ते हुए अपनी मां को बुलाता है। वास्तव में ल्यूक ट्रक न खोने के लिए इतना हताश है कि वह जेम्स को छोड़ने का फैसला करता है और भाग जाता है। शिकागो जाते समय ल्यूक एक पुल पर क्रोएशियाई शब्द लिखा देखकर चौंक जाता है, जो उसे चीजों पर पुनर्विचार करने के लिए मजबूर करता है। इस बीच जेम्स चर्च में प्रवेश करता है और देखता है कि परछाइयां धीरे धीरे कमरे पर भी कब्जा कर रही हैं। वेदी के पास मोमबत्तियों का एक घेरा है और उसके बगल में जेम्स एक छाया देख सकता है जो उसकी मां की आवाज में उसका नाम फुसफुसाती है। उसी समय एक छाया उस पर पीछे से हमला करने की कोशिश करती है, लेकिन अचानक ल्यूक चर्च में घुस जाता है और कमरे में रोशनी कर देता है। ल्यूक ने जेम्स को ट्रक में बैठने के लिए कहा, लेकिन जेम्स ने ये कहते हुए मना कर दिया कि उसे उसकी मां मिल गई है। दुर्भाग्य से जब जेम्स वेदी की जांच करता है तो उसे केवल कपड़ों का ढेर मिलता है, जिससे पुष्टि होती है कि उसकी मां चली गई है।
ल्यूक उसके पास आने की कोशिश करता है, लेकिन ट्रक की रोशनी बुझ जाती है और दुख की बात है कि वह भी गायब हो जाता है और इस प्रक्रिया में अपनी अंगूठी गिरा देता है। जैसे ही परछाइयाँ धीरे धीरे चर्च को फिर से ढकने लगती हैं, जेम्स मोमबत्ती के घेरे के बीच में बैठ जाता है और अपना नाम और शब्द, मैं मौजूद हूँ, दोहराता है। एक एक करके मोमबत्तियाँ बुझ जाती हैं और अंधेरा छा जाता है। अगली सुबह सूरज अंततः फिर से उगाया। जेम्स चर्च में जागने पर आश्चर्यचकित हो जाता है और देखता है कि पूरी रात एक मोमबत्ती जल रही है। उस समय ब्राइना आती है और उसे बताती है कि यह उसका बिस्तर है, लेकिन जब जेम्स जाने की कोशिश करता है तो ब्राइना उसे अपने साथ रहने के लिए कहती है। वह बताती है कि वो सौर ऊर्जा से चलने वाली टॉर्च की बदौलत बच रही है और बदले में जेम्स उसे ल्यूक का आकर्षण दिखाता है। जब बच्चे बाहर आते हैं तो वे एक घोड़े को गिरे हुए सेब खाते हुए देखते हैं, इसलिए वे उस पर सवार होकर शहर छोड़ने का फैसला करते हैं। जब रात होती है, परछाइयाँ अपनी आवाज़ का उपयोग करते हुए ल्यूक, पॉल और रोजमेरी और विस्पा का रूप ले लेती हैं। ये जोड़ी ब्राइना की टॉर्च की मदद से उन्हें दूर रखती है, लेकिन उनका भविष्य अनिश्चित है। सदस्यता लेना और सूचनाएँ चालू करना सुनिश्चित करें ताकि आप इस तरह के और वीडियो देख सकें। देखने के लिए धन्यवाद।